कांटों पर चलने वाले अक्सर मंजिल पर जल्दी पहुंचते हैं, क्योंकि कांटे कदमों की रफ्तार तेज कर देते हैं। हेलो दोस्तों, एक प्यारी सी गुड मॉर्निंग के साथ स्वागत है आप सभी का आज की क्लास में, जो बेस रहेगी आपकी Current Affairs पर। आज क्या है, संडे है और संडे को आपकी कौन सी क्लास रहती है, वीकली। जो हमने वीक में जितनी भी करंट अफेयर हमने डिस्कस की, आज हम वही डिस्कस करेंगे in the form of questions. ठीक है, क्वेश्चन की फॉर्म में डिस्कस करेंगे, आपके 150 प्लस करंट अफेयर रहने वाली हैं। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखिए बच्चों, अगर हम बात करते हैं लास्ट में एक ये तो क्वेश्चंस हैं जो आपके रहेंगे ही रहेंगे, एमसीक्यूज बेस्ड क्वेश्चन जो आपके क्या रहेंगे बच्चों, रिवीजन के लिए रहेंगे। लेकिन अभी लास्ट में क्या है, इसमें जो आपका अगस्त मंथ जैसे अभी कंप्लीट होने को है, ठीक है, तो अगस्त मंथ का हमने क्या किया है, जितने भी अवार्ड्स दिए थे ना वो अलग से एक टॉपिक इसमें ऐड किया है। जितने भी अवार्ड्स रहे अगस्त मंथ के सारे इसमें हमने लास्ट में ऐड किए हैं। ठीक है, ये दोनों चीजें आप ध्यान में रखिएगा। तो पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। अभी पहला क्वेश्चन क्या रहा, निम्नलिखित में से कौन सी फर्म पुनर्निर्धारित टोक्यो ओलंपिक के लिए भारतीय टीम की आधिकारिक प्रायोजक है? जैसे अभी आपको पता है ओलंपिक्स होने वाले हैं, तो ओलंपिक्स 2020 सबसे पहले तो भाई होने कहाँ वाले हैं, क्वेश्चन यही आपका क्लियर हो रहा है भी ये होने वाले हैं टोक्यो में, इतना क्लियर है। अब उसके बाद जैसे कि ओलंपिक टोक्यो में इंडिया टीम जाएगी, ठीक है, अभी इंडिया टीम को रिप्रेजेंट कौन करेगा, कौन सा ब्रांड रहा, कौन सी कंपनी रही जो उनके पीछे मतलब स्टैंड करेगी, उनकी प्रायोजक रहेगी, आपको वही बताना है कौन सी कंपनी रही। तो याद रखिएगा वो कौन सी कंपनी रही, आईनॉक्स ग्रुप रहा। ठीक है, आईनॉक्स ग्रुप। और अगर आईनॉक्स ग्रुप की बात करें तो उसके डायरेक्टर कौन है, भी सिद्धार्थ जैन है। एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन यहाँ से आपको ध्यान में रखना है। आगे के चार देखिएगा, टाटा ग्रुप चेयरमैन कौन है, अभी नटराजन चंद्रशेखरन है। हिंदुजा ग्रुप के चेयरमैन एस पी हिंदुजा हैं। आदित्य बिरला ग्रुप के मंगलम बिरला हैं, कुमार मंगलम बिरला। रिलायंस ग्रुप के पता ही है मुकेश अंबानी, एमडी सीईओ अगर बात करते हैं यही है। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन देखिएगा, उस मंत्रालय का नाम बताइए। सबसे पहले आपको क्या है भाई, मंत्रालय का नाम बताना है, मिनिस्ट्री का नाम बताना है जिसने बंदरगाह और समुद्री क्षेत्र में कौशल विकास को बढ़ावा देने के लिए, इंग्लिश वाले बच्चे देखिएगा भाई, कौशल बढ़ावा क्या होता है, जो स्किल डेवलप है, स्किल को डेवलप करने के लिए जहाज रानी मंत्रालय, जहाज रानी मंत्रालय भी कौन सा रहा, शिपिंग मिनिस्ट्री जिसे कहा जाता है, ठीक है, शिपिंग मिनिस्ट्री, ठीक है, जहाज मंत्रालय के साथ समझौता ज्ञापन किया है। सबसे पहले थोड़ा सा हिंट दे देती हूँ, हम क्वेश्चन आंसर बाद में देखेंगे। इसमें क्या है भाई, जहाज रानी शिपिंग मंत्रालय के साथ एक समझौता किया जा रहा है दूसरे मंत्रालय द्वारा। क्यों किया जा रहा है, मेन मोटिव है कि जो यूथ है ना, स्किल, जैसे आपको पता होगा प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना चलाई गई है, तो उसी में क्या है, यूथ की स्किल को बढ़ावा देने के लिए बहुत से प्रयोजन, बहुत सी योजनाएं आ रही हैं।
उसी का एक मेन मोटिव रहा कि जहाजरानी मंत्रालय के साथ एक ऐसा मंत्रालय रहा जिसने कौशल विकास के लिए हाल ही में क्या किया है, टाई अप समझौता किया है। तो भाई कौन सा रहेगा, सीधी सी बात है मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट। अब मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट की बात करें तो महेंद्र नाथ पांडे सर के अंडर आती है और इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी चंदौली है, ठीक है। उसके बाद देखिएगा ministry of road transport and highway, जो आपने ऑप्शन में देखे थे वो डिस्कस करते हैं। आपको पता होगा बच्चों, देखो अगर बात करते हैं ना मिनिस्टर्स की, तो ये वैसे होते हैं दो टाइप में, यूनियन मिनिस्टर होते हैं, उसके बाद होते हैं मिनिस्टर ऑफ स्टेट। ये कैसे होते हैं भी ये हम देखेंगे बाद में, जब स्टैटिक शुरू करेंगे तब देखेंगे, ठीक है। तो यूनियन मिनिस्टर होते हैं और मिनिस्टर ऑफ स्टेट होते हैं। मिनिस्टर ऑफ स्टेट आगे दो पार्ट्स में होते हैं, इंडिपेंडेंट चार्ज होता है और मिनिस्टर ऑफ स्टेट होते हैं, ठीक है। ये मिनिस्टर ऑफ स्टेट भी आगे दो पार्ट्स में डिवाइड होते हैं। जैसे इंडिपेंडेंट चार्जेस की बात करें तो नौ ऐसे क्या है मंत्री हैं जिनके पास मिनिस्ट्री मिनिस्ट्री है लेकिन उनके पास इंडिपेंडेंट चार्ज है, मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट की बात करते हैं। बहुत इसके पीछे कहानी है, हम समझ लेंगे, लेकिन फिलहाल इतना सा याद रखिए। तो हम ये अलग अलग देखते हैं, जैसे रोड ट्रांसपोर्ट हाईवे ना, वैसे यूनियन मिनिस्टर की अगर हम बात करते हैं कौन है अभी, मनसुख अल मंडा, नितिन गडकरी है यूनियन मिनिस्टर तो, और मिनिस्टर ऑफ स्टेट कौन है भाई, मनसुख अल मंडाविया है, ठीक है। अगर यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर की बात करते हैं तो कौन रहे बच्चों, नितिन गडकरी सर रहे, और मनसुख अल मंडाविया कौन है बच्चों, वो आपके मिनिस्टर ऑफ स्टेट है। उसके बाद ministry of defence, ministry of defence नाम आते ही आता है राजनाथ सिंह, जो आपके पहले होम अफेयर मिनिस्टर भी रह चुके हैं, वो तो है आपके यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर, लेकिन मिनिस्टर ऑफ स्टेट क्या आपको पता है सुभाष भामरे हैं, ठीक है। तो अब क्वेश्चन आ जाए ना, जब आपको आ जाए मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट मिनिस्ट्री मतलब डिफेंस मिनिस्ट्री किसके अंडर आती है, राजनाथ सिंह, सुभाष भामरे, दोनों नाम एक साथ लाना। राजनाथ सिंह तो यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर और मिनिस्टर ऑफ स्टेट कौन है, सुभाष भामरे हैं, ठीक है। उसके बाद ministry of electronics and information technology, उसके बाद देखिएगा ministry of electronics and information जब टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो Jaishankar Prasad, S Jaishankar Prasad minister, union cabinet minister के अंडर आती है। लेकिन दूसरा नाम क्या आपको पता है, मिनिस्टर ऑफ स्टेट कौन है, तो भाई मिनिस्टर ऑफ स्टेट कौन है, सुरेंद्रजीत सिंह आहलूवालिया है। कौन है भाई, सुरेंद्रजीत सिंह आहलूवालिया कौन है बच्चों, मिनिस्टर ऑफ स्टेट है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के। मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर्स की बात करें तो ये भाई जो मिनिस्टर है इनके ऊपर एक ही है अमित शाह, और वैसे अगर हम बात करते हैं मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट की जो दूसरे पर्सन रहते हैं तो वो राजनाथ सिंह है, जो आपके मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के main minister, union cabinet minister है, ठीक है। इतनी चीजें आपको यहाँ से ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसे भारत सरकार द्वारा भारत के नए चुनाव आयुक्त के रूप में आयुक्त की नियुक्त किया गया है। आपने भी हम पढ़ते आए थे अशोक लवासा, काफी हमने पढ़ा था, मैंने भी पढ़ाया था, लेकिन अभी क्या है हाल ही में चेंज हो गए हैं भाई।
अशोक लवासा कौन थे? अशोक लवासा थे इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया, लेकिन अब इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया ये नहीं रहे, तो भाई कौन है? क्वेश्चन यही है, तो वो कौन है भाई? राजीव कुमार सर। तो राजीव कुमार सर आपके कौन रहे? New election commissioner of India रहे। अदर ऑप्शन देखिएगा, राजीव गौबा, राजीव कुमार कौन है भाई? इलेक्शन कमिश्नर है, राजीव गौबा कैबिनेट सेक्रेटरी हैं। संजय कोठारी की बात करते हैं तो सीवीसी जिसे सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर कहा जाता है वो है। कौशिक खोना की बात करते हैं तो गो एयर ने हाल ही में चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर इन्हें बनाया है। उसके बाद त्रिलोचन मोहपात्रा की बात करें तो जो आपका agriculture research and education department है ना, उसमें एज एन क्या है, ये सेक्रेटरी नियुक्त है और डायरेक्टर जनरल है Indian council of agriculture research के, जिसे आईसीएआर भी कहा जाता है, उसके डायरेक्टर कौन है भाई? त्रिलोचन मोहपात्रा है। ठीक है, ये चारों नाम आपको यहाँ से ध्यान में रखने हैं। नेक्स्ट देखिएगा, स्नूकर खिलाड़ी का नाम बताइए जिसने विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2020 जीती है। सबसे पहले भी वो कौन से गेम की आप बात कर रही हैं, ध्यान में रखना स्नूकर की। और हाल ही में क्या है, स्नूकर चैंपियनशिप जो 2020 रही वो जीती है, आपको बताना है भाई इनमें से किसने जीती है। तो अगर बात करते हैं बच्चों यहाँ से आंसर की, तो वो जीती है रोनी ओ'सुलिवन ने। रोनी ओ'सुलिवन की अगर हम बात करते हैं तो ये क्या है, सबसे ज्यादा उम्र के ऐसे पर्सन बन गए हैं जिन्होंने स्नूकर चैंपियनशिप जीती है, सबसे ज्यादा उम्र के। ठीक है, अगर स्नूकर की बात करते हैं तो कौन सा गेम होता है, आपने देखा होगा एक टेबल होती है उस पर रेड व्हाइट और ब्लैक कलर की बॉल्स होती है, एक स्टिक से खेला जाता है, तो वो स्नूकर गेम होती है। उसमें सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा उम्र के वो व्यक्ति जिन्होंने अब तक चैंपियनशिप जीती है तो वो यही बने हैं। अब अगर जीतने के बाद तो कौन है, रोनी ओ'सुलिवन उनका नेम रहा। आगे देखिएगा, जी आकाश कौन है अभी, इंडिया के 66 चेस ग्रैंड मास्टर बनाए गए हैं। निकी पूंचा की बात करें तो ये क्या है, आईटीएफ की क्या है, मेंस प्लेयर पैनल में as an player member elect किए गए हैं। मामे ये राव की अगर हम बात करते हैं तो इन्होंने जीता है Sharjah online international chess championship, तो ये कहाँ से बिलोंग करते हैं अभी, चेस से। उसके बाद पीवी सिंधु, पीवी सिंधु की बात करते हैं तो जो VVC Indian sportsman of the year थे ना, उनको जीतने वाली पर्सन कौन है भी, पीवी सिंधु रही। ठीक है, इतनी चीजें आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हाल ही में डैश आपको यहाँ पर बताना है, छतरपुर पुलिस। सबसे पहले तो भाई यहाँ से एक क्वेश्चन क्लियर करना भी, छतरपुर पुलिस कहाँ की है, कौन से राज्य की है। एक क्वेश्चन तो यही बन गया आपका स्टैटिक से। ठीक है, दूसरा, राज्य में कोरोना संक्रमण के बीच एक संकल्प बुजुर्गों के नाम अभियान चला रही है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ से, पहला क्वेश्चन तो छतरपुर पुलिस, दूसरा कौन सा राज्य हाल ही में है जिसकी पुलिस ने क्या किया है, एक संकल्प बुजुर्गों के नाम अभी अभियान चलाया है, आपको बताना है। तो भाई वो किसके अंडर चलाया गया है? तो ये जो छतरपुर पुलिस है, ये है मध्य प्रदेश की पुलिस, ठीक है, मध्य प्रदेश की पुलिस है छतरपुर पुलिस, जिन्होंने ये हाल ही में अभियान शुरू किया है। मध्य प्रदेश की बात करें तो शिवराज सिंह चौहान यहाँ के सीएम है, आनंदीबेन पटेल यहाँ की क्या है, गवर्नर है, और ये साथ में बच्चों यूपी की भी गवर्नर है। यूपी की बात करते हैं तो बच्चों योगी आदित्यनाथ यहाँ पर कौन है भाई, सीएम, एज एन सीएम बात करें। वृक्षारोपण 2020 हाल ही में यहाँ पर अभियान शुरू किया गया था, ठीक है। ये दो तीन चीजें आप कोरिलेट कर लेना, याद रखना। उत्तर प्रदेश आनंदीबेन पटेल गवर्नर, योगी आदित्यनाथ यहाँ के सीएम रहे। आंध्र प्रदेश की बात करें तो विश्वास भूषण हरिचंदन यहाँ के कौन है, गवर्नर है। वाई एस जगनमोहन रेड्डी बच्चों यहाँ के कौन है, चीफ मिनिस्टर है। वाई एस आर जिन्हें भी, जिनके नेम से ये ज्यादा प्रचलित है। उसके बाद अरुणाचल प्रदेश की बात करते हैं तो गवर्नर कौन है, बी डी मिश्रा है, और सीएम कौन है बच्चों, पेमा खांडू है। उसके बाद देखिएगा राजस्थान, राजस्थान की बात करते हैं तो गवर्नर कौन रहे, कलराज मिश्र रहे, और उसके बाद अगर हम चीफ मिनिस्टर की बात करते हैं तो अशोक गहलोत रहे, ठीक है। इतनी चीजें आपको यहाँ से ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट रहा आपका डे से रिलेटेड। डे आ गया तो आपको सिर्फ जो आपका हमने बहुत अगस्त डे में बहुत बार ऐसा पढ़ लिया है, तो इसमें क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, सबसे पहले हिंदी वाले बच्चे देख लीजिएगा। संयुक्त राष्ट्र द्वारा, संयुक्त राष्ट्र क्या, यूनाइटेड नेशन जिसे कहा जाता है, इंग्लिश वाले बच्चे देखिएगा। हर साल गुलाम व्यापार और उसके उन्मूलन, उन्मूलन क्या होता है, अभी मैंने वर्ड बताया था अबॉलिशन, अबॉलिशन इंग्लिश वाले बच्चे, ठीक है। गुलाम व्यापार क्या होता है अभी, स्लैब ट्रेड, ठीक है, अब याद आ रहा होगा आपको। Slave trade and its abolition के लिए यूएन एक डे सेलिब्रेट करता है हर साल, आपको बताना है वो कब सेलिब्रेट किया जाता है। तो भाई वो सेलिब्रेट किया जाता है, अगर हम ऑप्शन की बात करते हैं तो 23 अगस्त को, ठीक है। कब किया जाता है भाई, 23 अगस्त को किया जाता है। अब देख लेते हैं अभी आंसर को, और अदर डे भी हम डिस्कस कर लेते हैं। 23 अगस्त की बात करें तो आपका रहता है international day of the remembrance of the slave trade and its abolition, ठीक है, ये लिख लेना 23 अगस्त। उसके बाद अदर ऑप्शन देखिएगा, 23 जुलाई, 23 जुलाई को बात करते हैं तो कौन सा डे रहता है बच्चों, नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे रहता है। उसके बाद 23 जून की बात करते हैं तो तीन दिन रहते हैं, world Olympic day. World Olympic day आपका कब रहता है बच्चों, 23 जून को रहता है। नेशनल स्पोर्ट्स डे अभी हाल ही में आपको पता है कल ही था, कौन सा था बच्चों नेशनल स्पोर्ट्स डे, अगर हम बात करते हैं अगस्त मंथ में रहा 29 अगस्त को। उसके बाद अगर हम बात करते हैं कौन से डे रहते हैं, दो और, वर्ल्ड ओलंपिक डे 23 जून को, इंटरनेशनल विडो डे और United Nation public service day, ठीक है, ये दो तीनों दिन रहते हैं। 22 मई को अगर हम बात करते हैं तो international day for biological diversity रहता है, और 25 अप्रैल को आपका रहता है इंटरनेशनल डेलीगेट्स डे, ठीक है। ये तीनों चारों डे आपको यहाँ से ध्यान में रखने हैं। ऑप्शन अदर दे, अदर क्वेश्चन देखिएगा, उस निजी बैंक का, सबसे पहले तो निजी कौन सा बाहर है भाई, प्राइवेट बैंक जिसे कहा जाता है, एक प्राइवेट बैंक रहा।
क्यों भाई? जिसने देश में कहीं से भी दूर से बैंक के साथ काम करने वाली कुशल प्रतिभाओं को आकर्षित करने के लिए गिग अ अवसर नाम से एक पहल शुरू की है। इतनी बड़ी डिटेल में पढ़ना है नहीं भाई, हमें पैराग्राफ नहीं लिखने, हमने वहां ऑप्शंस के साथ खेलना है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो बनेगा वो यही बनेगा गिग अ। अगर बात करते हैं गिग अ अवसर, अगर ये जो स्कीम रही आपको बताना है गिग अ अपॉर्चुनिटीज जो इंग्लिश वाले बच्चों के लिए, ये स्कीम कौन से बैंक की रही, ठीक है। पीछे लॉजिक आपको समझ में आ गया होगा क्यों है भाई, जो डिफरेंट प्रतिभाएं हैं जो बैंक के साथ कहीं ना कहीं जुड़ी हुई हैं उनको अपनी ओर अट्रैक्ट करने के लिए, आकर्षित करने के लिए इस बैंक ने ये शुरू किया है। कौन सा बच्चों? गीगा अपॉर्चुनिटी। तो गीगा अवसर की अगर हम बात करते हैं तो ये कौन से बैंक का रहा भाई? एक्सिस बैंक का रहा, ठीक है। एक्सिस बैंक की बात करें तो मुंबई इसका क्या रहता है, हेडक्वार्टर रहता है। उन्नीस सौ तिरानवे में ये फाउंड किया गया था। सीएम कौन है भाई? अमिताभ चौधरी हैं, ठीक है। ये चीजें आपको यहाँ से ध्यान में रखनी है। अदर देखिएगा, अगर हम बात करते हैं बच्चों, ये जितने भी बैंक रहे, देखिएगा एक्सिस बैंक रहा, येस बैंक रहा, आईसीआईसीआई बैंक रहा, कोटक रहा, एचडीएफसी रहा और, अ, एसबीआई रहा, आरबीआई रहा, ये जितने भी बैंक है ना, इन सब का हेडक्वार्टर तो बच्चा आपका मुंबई में है, पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। बाकी अलग रह जाते हैं, जैसे कोलकाता में रहा आपका, तमिलनाडु में भी है, जैसे अलग कुछ एक के रहते हैं, करूर वसाय बैंक जैसे रहा उसका अलग से करूर में रहता है। तो ये कुछ एक बैंक रहते हैं जिनके अलग से है, अदरवाइज ऑलमोस्ट मुंबई में रहता है। अगर बात करें मुंबई को तो इंडिया की फाइनेंस कैपिटल के नाम से जिसे जाना जाता है, दिल्ली कैपिटल रहती है लेकिन फाइनेंस कैपिटल ऑफ इंडिया क्या है, मुंबई है, ठीक है। तो ये तो आपको यहाँ से हेडक्वार्टर याद रखने हैं, HDFC, Kotak, ICICI, Yes Bank, Axis Bank, SBI, RBI, इन सब के हेडक्वार्टर कहाँ है, मुंबई में है। यहाँ देखिएगा येस बैंक की बात करते हैं तो दो हज़ार चार में ये फाउंड किया गया था, प्रशांत कुमार इसके सीईओ हैं। आईसीआईसीआई बैंक की बात करते हैं तो उन्नीस सौ चौरानवे जून में ये फाउंड किया गया था और संदीप बख्शी कौन है बच्चों, यहाँ के सीईओ हैं। उसके बाद कोटक महिंद्रा बैंक की बात करें तो बच्चों ये दो हज़ार तीन फरवरी में फाउंड किया गया था और अगर हम बात करते हैं इसके चेयरमैन की तो उदय कोटक इसके क्या है बच्चों, चेयरमैन है। उसके बाद HDFC bank, HDFC bank की अगर हम बात करते हैं तो अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में ये फाउंड किया गया था और इसके आदित्य पुरी कौन है भाई, सीईओ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसे भारत सरकार ने भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई के एमडी के रूप में नियुक्त किया है। अभी हम कुछ और पढ़ते आ रहे थे, काफी पढ़ा था, लेकिन अभी हाल ही में क्या है, एसबीआई के जो एमडी रहे वो चेंज हो गए हैं। अब आपको क्वेश्चन में यही बताना है एसबीआई के नए एमडी कौन रहे। तो अश्विनी अस्थाना अगर हम बात करते हैं, देख लेते हैं अभी कौन रहे, अश्विनी भाटिया अगर हम बात करते हैं, ठीक है, अश्विनी भाटिया अभी हाल ही में क्या है एसबीआई के एमडी नियुक्त किए गए हैं। ये एक बच्चे का डाउट भी था, अब तो क्लियर हो ही गया होगा, उसने पूछ रखा था एसबीआई के एमडी तो अश्विनी भाटिया है ना मैम, ऐसा कुछ था, तो भी हाँ वो क्या है, अश्विनी भाटिया एसबीआई के नए एमडी बने हैं। अदर ऑप्शन देखिएगा, राजीव कुमार, अभी हम पढ़कर आए हैं ना, न्यू इलेक्शन कमिश्नर नियुक्त किए गए हैं। जीपी गर्ग कौन है भाई, security exchange board of India SEBI की फुल फॉर्म रही, इसके न्यू एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अपॉइंट किए गए हैं।
राकेश अस्थाना की बात करें तो न्यू डीजी डायरेक्टर जनरल बनाए गए हैं बीएसएफ। बीएसएफ का क्या है भाई? बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, ठीक है। इसके क्या है, हाल ही में नए डायरेक्टर जनरल अपॉइंट किए गए हैं। Vice admiral Dinesh K Tripathi, DGNO, DGNO क्या है भाई? Director general of naval operations, ठीक है। जो नेवल ऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन रही उसके अभी हाल ही में डायरेक्टर जनरल अपॉइंट किए गए हैं। कौन अपॉइंट किए गए हैं? दिनेश के त्रिपाठी, ठीक है। इतनी चीजें आपको यहाँ से ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने वन अरेंज मर्डर नामक पुस्तक लिखी है? भाई इतना हमें नहीं पढ़ना, ये कब तारीख नहीं पूछेंगे कि ये बुक कब लॉन्च की गई, सिंपल ये पूछेगा कि ये बुक सबसे पहले तो लॉन्च किसने की, लाइक कोई अगर मिनिस्टर वगैरह कर रहा है, दूसरा भी इस बुक को लिखा किसने है। तो बुक का नेम रहा one arrange murder. One arrange murder की बात करें तो सबसे बड़े नॉवलिस्ट की अगर हम बात करते हैं, नेम आता है चेतन भगत, तो उनकी उन्हों-, उनके द्वारा ये बुक लिखी गई है वन अरेंज मर्डर, किनके द्वारा? चेतन भगत के द्वारा। और इसी के साथ इन्होंने टोटल नौ नोवेल और टोटल ग्यारह बुक्स लिख दी हैं, ठीक है। इतनी चीज आपको यहाँ से ध्यान में रखनी है। इससे पहले उनकी बुक क्या थी? A girl in room one zero five. इससे पहले इनका ये नोवेल था, काफी इंटरेस्टिंग नोवेल था, अगर पढ़ना चाहो तो वह girl, one girl in room number one zero five. और अभी न्यू जो इनका आया वो कौन सा है? वन अरेंज मर्डर, जो अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार बीस को लॉन्च होगा, चेतन भगत का, ठीक है। ये याद रखने हैं। अदर कुछ देखिएगा, सियासत में सदस्यता, भाई ये बिहार के जो अगर बात करते हैं लोकसभा के स्पीकर है ना, उन्होंने क्या किया है, इस बुक को लिखा है, वो कौन है? विजय कुमार चौधरी, सियासत में सदस्यता। तो उनकी बुक क्या रही? सियासत में सदस्यता विजय कुमार चौधरी द्वारा लिखी गई है। विशेष कोर्ट टू विन, भाई विशेष आपको नाम याद आ रहा होगा, सबसे यंगेस्ट प्लेयर है अगर बा-, बात करते हैं इनकी, तो इनकी ऊपर, इनकी लाइफ के ऊपर एक बुक लिखी गई है विशेष कोर्ट टू विन, जो किसने लिखी है? निरुपमा यादव ने लिखी है। उसके बाद अमेजिंग अयोध्या, अमेजिंग अयोध्या की बात करते हैं तो नीमा रॉय द्वारा लिखी गई है। अमेजिंग अयोध्या बुक रहेगी जो क्या है, स्टार्टिंग से जो अयोध्या पर एक बहुत बड़ा विवाद चलता आ रहा होगा, तो अब तक के जो युवाओं के बीच की जो मतलब क्या हुआ है कि डिफरेंस आए हैं, अगर बात करते हैं थॉट्स में, थिंकिंग में, तो उन पर ये बुक लिखी गई है। देखते हैं क्या होगा। तो अमेजिंग अयोध्या किसकी? नीना रॉय की रही। Last full spectrum India war nineteen seventy two twenty twenty, ये लिखी गई है अर्जुन सुब्रमण्यम। अर्जुन सुब्रमण्यम रिटायर्ड एक ऑफिसर रहे, उन्होंने ये बुक लिखी है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन रहा आपको सिंपल क्या करना है कि हाल ही में जो केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग है, मंत्री कौन रहे? नितिन गडकरी। उन्होंने राष्ट्रीय राजमार्गों पर टोटल इन्होंने कहा है पच्चीस लाख ट्री लगाए जाएंगे जितने भी आपके नेशनल हाईवेज रहते हैं उनके ऊपर, ठीक है। नेशनल हाईवेज के जो साइड में होते हैं ना, टोटल उन्होंने कहा है पच्चीस दिन में पच्चीस लाख ट्री लगाए जाएंगे, ये अनाउंसमेंट किया। अब कौन सी स्कीम के अंडर करे जाएंगे तो आपको स्कीम का नेम बताना है, तो वो किया जाएगा भाई हरित पथ के अंडर, ठीक है। इतनी चीजें आपको यहाँ से ध्यान में रखनी है।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने डॉक्टर अशोक के वैद्य द्वारा संपादित गैस्ट्रिक कैंसर नामक पुस्तक लॉन्च की है? सिंपल सा क्वेश्चन रहा, गैस्ट्रिक कैंसर बुक का नेम क्या रहा देख लीजिएगा। तीन चीजें यहाँ से आपको ध्यान में रखनी है। बुक का नाम गैस्ट्रिक कैंसर लिखी किसने है भाई? डॉक्टर अशोक ने, ठीक है। गैस्ट्रिक कैंसर लिखी किसने है? डॉक्टर अशोक के वैद्य ने। और तीसरा क्वेश्चन भाई ये लॉन्च किसने की है, सबसे बड़ा जो क्वेश्चन बन रहा है, तो लॉन्च की है भाई डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। डॉक्टर जितेंद्र सिंह की बात करें तो इनके अंडर मिनिस्ट्री कौन कौन सी आती है भाई? Minister of state for the ministry of development north eastern region and minister of state for prime minister office. Prime minister office के मिनिस्ट्री की बात करते हैं तो वो ये मिनिस्ट्री रही जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के अंडर जो मिनिस्ट्रीज आती है ना, अटोमिक वगैरह की, जो अदर किसी के अंडर नहीं आती, वो नरेंद्र मोदी जी के अंडर आती है। तो उन्हीं के ऊपर क्या है, ministry of state as and work कौन कर रहा है भाई? वो कर रहे हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह। और minister of state for ministry of development of north eastern region भी यही है, ठीक है। अदर देखिए नितिन गडकरी, पता ही होगा भाई, ये minister of road transport and highway है। मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग भी इनके अंडर आती है और मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई भी इन्हीं के अंडर आती है। प्रहलाद सिंह पटेल की बात करें तो minister of culture and minister of tourism of India है। मुख्तार अब्बास नकवी की बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स है। स्मृति ईरानी की बात करें तो ministry of women and child development तो हर किसी को पता है, लेकिन जो मेन है ना वो कौन सा है, मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल है। ये इसका एडिशनल चार्ज इनके अंडर है। Main ministry ministry of textile है स्मृति जुबिन ईरानी के अंडर, लेकिन बात करते हैं एडिशनल चार्ज तो वो ministry of women and child development का है, ठीक है। इतनी चीजें आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ऑस्ट्रेलिया ऑलराउंडर ने डैश पेशेवर क्रिकेट के सभी रूपों से सेवानिवृत्त की क्या कर दी है भाई, घोषणा की है। क्वेश्चन तीन चीजें यहाँ से क्लियर हो गई। सबसे पहले तो वो ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं, पेशे से भी क्रिकेटर हैं, नाम आपको बताना है, और हाल ही में उन्होंने क्या की है, सेवानिवृत्त की घोषणा की है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया के ऐसे प्लेयर का नाम बताओ जो क्या है भाई, ऑलराउंडर एज एन क्या है और हाल ही में क्रिकेट खेलते थे और सेवानिवृत्त की घोषणा कर दी है, रिटायरमेंट ले ली है। तो अगर हम ऑप्शन से आंसर की बात करें तो वो रहे कैमरून व्हाइट। कैमरून व्हाइट रहे जो क्या है ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं और हाल ही में इन्होंने क्या है क्रिकेट से खेलते हैं और हाल ही में इन्होंने क्या किया है भाई, संन्यास ले लिया है। अदर नाम देखिएगा, श्रीपल्ली वेरकड्डी, हमने देखा था ना श्री श्री से आपको याद रखना है भाई, ये श्री लंका से तो क्या करती हैं, बिलोंग करती हैं, और श्रीलंका से क्या है, ये क्रिकेटर हैं, ठीक है। हाल ही में इन्होंने संन्यास लिया था। रजत भाटिया, रजत भाटिया की बात करें तो आपने आईपीएल मैच जो देखता होगा उसको पता होगा, ये ऑलराउंडर काम करते थे, चाहे विकेट लेने की बात हो चाहे रन लेने की बात हो, काफी नाम रहता था रजत भाटिया का आईपीएल के मैचेस में।
तो कहाँ से? ये दिल्ली से बिलोंग करते हैं और हाल ही में इन्होंने क्या कर दिया है, अचानक से अपनी सेवानिवृत्ति की इन्होंने घोषणा की थी, ठीक है। उसके बाद वेनेडिक्ट हॉविडीज की बात करें तो ये जर्मन से बिलोंग करते हैं और फुटबॉलर हैं पेशे से। लॉरा मार्श की बात करें तो यूनाइटेड किंगडम से ये बिलोंग करती हैं और पेशे से क्रिकेटर है। आईपीएल वर्ड आया था तो आईपीएल बता देते हैं बच्चों 2021 में जो अभी हाल ही में जैसे क्या था, हर बार इंडिया होस्ट करता था, लेकिन अब इसे क्या कहाँ पर कौन करेगा भाई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स करेगा। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की कैपिटल क्या है, अबू धाबी है। अबू धाबी से मैम एक चीज और याद आ रही है, अभी क्या आ रही है आपको, अगर हम बात करते हैं न्यूक्लियर पावर प्लांट की, तो ऐसा पहला पावर प्लांट जो अरब देशों में खोला गया है तो वो कहाँ खोला गया है, अबू धाबी में खोला गया है। अब अबू धाबी में उस न्यूक्लियर पावर प्लांट का नाम क्या रहा, बराक न्यूक्लियर पावर प्लांट रहा। ये चीजें आपको यहाँ से क्या है ध्यान में रखनी है, ठीक है। आगे देखिएगा, और आईपीएल में अगर हम बात करते हैं अभी कौन सी कंपनी है जो उसकी प्रायोजक रहेगी, जैसे वीवो ने अपना नाम ले लिया था तो याद रखना है नाम उसका ड्रीम इलेवन, ठीक है, ड्रीम इलेवन उसका नेम रहा जो हाल ही में क्या है आईपीएल में एज एन प्रायोजक रहेगी, ठीक है। अब क्वेश्चन देखिएगा अभी क्वेश्चन नेक्स्ट क्या रहा, किस टीम ने यूएई यूईएफए चैंपियंस लीग 2019-20 का खिताब जीता है। यूईएफए क्या रहा बच्चों, यूनियन ऑफ, अगर बात करते हैं union of European football association championship league 2019-20 हुई थी। अब आपको यहाँ से बताना है अभी वो किसने जीती है, तो अगर हम बात करते हैं तो वो जीती है बेरन म्यूनिक ने। बेरन म्यूनिक की बात करते हैं तो ये जर्मन प्रोफेशनल एक फुटबॉल क्लब है, कहाँ का भाई, जर्मन का है, और हाल ही में इन्होंने यूईएफए चैंपियनशिप 2019-20 को जीता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या रहा, भारतीय वायुसेना द्वारा, भारतीय वायुसेना की अगर हम बात करते हैं Indian air force, Rakesh Kumar Bhadauria sir क्या है भाई, आपके इंडियन एयरफोर्स के चीफ हैं, ठीक है। अब आगे क्वेश्चन देखिएगा, द्वारा शुरू किए गए मोबाइल ऐप का नाम बताएं जो क्या करेगा भारतीय उन इंडियंस के लिए, उन यंगर्स के लिए जो क्या करना चाहते हैं, कहीं ना कहीं एयरफोर्स में जाना चाहते हैं, अपने भविष्य एयरफोर्स में देखते हैं, as an air force pilot के रूप में देखते हैं, उनके लिए क्या किया है, एक ऐसी ऐप बनाई है जहां पर हर एक चीज उन्हें प्रोवाइड की जाएगी उनकी नॉलेज के लिए। तो अब वो ऐप लॉन्च किया है, उस ऐप का नाम बताना है अभी वो नेम नेम क्या रहा, तो वो नेम रहा भी माई I F. तो राकेश कुमार भदौरिया यहाँ से आपको चीफ मार्शल जो रहे, इतनी चीजें आपको तीन चार याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन बनेगा बच्चों। अगर बात करते हैं सबसे पहले तो क्यों, क्योंकि ये इंडिया का ऐसा फर्स्ट रहेगा, ठीक है, यही नाम इसे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बना देता है। देखिएगा क्या रहा, देश के किस राज्य में भारत के सबसे लंबे नदी रोप वे का उद्घाटन किया जाएगा। रोप वे क्या होता है भाई, जैसे सपोज करो ये पहाड़ी है, कोई बच्चा उत्तराखंड हरिद्वार वगैरह गया होगा ना तो काश वहां पर आपको पता होगा।
रोप के थ्रू क्या किया जाता है, ट्रैवल किया जाता है नदी के ऊपर। अब नदी के ऊपर भाई ये तो है नहीं रोड बीच में से निकाल दिया नदी के, ऐसा नहीं होगा। तो रोप से क्या होता है भाई, ट्रैवलिंग होती है, रोप होती है, रोप के ऊपर लाइक एक बार में 10 से 12 लोग ट्रैवल करते हैं, तो वही क्या रहता है, उसे ही कहते हैं रोप वे, रस्सी के द्वारा एक रास्ता। तो सबसे लंबा रोप वे इंडिया में कहाँ पर बनाया गया है, क्वेश्चन यही है। तो भाई वो कहाँ पर बनाया गया है, आसाम में बनाया गया है, ठीक है, आसाम में। अब आसाम की बात करते हैं तो चीफ मिनिस्टर हैं सर्बानंद सोनोवाल और जगदीश मुखी यहाँ के क्या हैं भाई, चीफ गवर्नर हैं। ओडिशा की बात करें नवीन पटनायक चीफ मिनिस्टर हैं, गणेशी लाल गवर्नर है। उत्तराखंड त्रिवेंद्र सिंह रावत सीएम है, बेबी रानी मौर्य यहाँ के गवर्नर है। अरुणाचल प्रदेश पेमा खांडू यहाँ के सीएम रहे, बीडी मिश्रा गवर्नर। हिमाचल प्रदेश जयराम ठाकुर यहाँ के सीएम है और बंडारू दत्तात्रेय यहाँ क्या है भाई, गवर्नर है, ठीक है। इतने नाम आपको यहाँ से ध्यान में रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वित्त मंत्रालय द्वारा, भाई वित्त मंत्रालय किनके अंडर आता है, निर्मला सीतारमन के अंडर आता है। निर्मला सीतारमन की बात करते हैं बच्चों तो इनका सबसे पहले तो महाराष्ट्र क्या रहती है इनकी, अगर बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूएंसी रहती है, बेंगलोर कर्नाटक इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी रहती है निर्मला सीतारमन की, वित्त मंत्रालय इनके अंडर आता है। अब इन्होंने क्या किया है, राज्यसभा को उपलब्ध कराए गए। राज्यसभा क्या होता है भाई, अपर हाउस जिसे कहा जाता है, उसने क्या किया है भाई, हाल ही में कुछ आंकड़े प्रस्तुत किए। आंकड़े किस चीज के प्रस्तुत किए, जैसे आपको पढ़ाया था प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, इसके अंडर क्या है, तीन टाइप के लोन दिए जाते हैं, शिशु, किशोर, तरुण। भाई ये अलग अलग क्यों है मैम, क्योंकि इसमें अलग अलग अमाउंट दिया जाता है। पचास हजार तक का अगर आपको चाहिए तो शिशु में एप्लीकेशन लगाओ, पचास हजार से पांच लाख तक का आपको किशोर में, और तरुण में पांच लाख से दस लाख का आपको लोन प्रोवाइड किया जाता है। ये टोटल वो योजना रहती है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। अब इसके अंदर क्या है, महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए महिलाओं को भी क्या किया जाता है बच्चों, लोन प्रोवाइड किया जाता है। क्वेश्चन यही रहा, पीएमएमवाई के अंडर सबसे ज्यादा ऐसा कौन सा राज्य रहा जिसमें सबसे ज्यादा महिलाओं को इसके अंडर क्या किया गया है, लोन प्रोवाइड किया गया है, ऋण दिया गया है, तो वो कौन सा राज्य रहा बच्चों, वो रहा है आपका तमिलनाडु, ठीक है, तमिलनाडु। तमिलनाडु की बात करते हैं तो चीफ मिनिस्टर एडप्पादी के पलानीस्वामी है, बनवारी लाल पुरोहित गवर्नर है, और मद्रास हाई कोर्ट इसके के अंडर आते हैं ये, और अमरेश्वर प्रताप शाही अभी हाल ही में क्या है, चीफ जस्टिस हैं। कर्नाटका की बात करें तो वी एस येदियुरप्पा यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं, वाजुभाई वाला यहाँ के गवर्नर हैं। कर्नाटका हाई कोर्ट और अभय श्रीनिवास ओका कौन है भाई, यहाँ के चीफ चीफ जस्टिस हैं। West Bengal Mamata Banerjee chief minister है, जगदीप जगदीश जगदीप धनखड़ यहाँ के गवर्नर। कैलकाटा हाई कोर्ट और थोथाबली बी राधा कृष्णा अभी हाल ही में चीफ जस्टिस है। ओडिशा चीफ मिनिस्टर है नवीन पटनायक, गवर्नर कौन है भाई, गणेशी लाल है। ओडिशा हाई कोर्ट अंडर आते हैं और मोहम्मद राफीक अभी हाल ही में यहाँ पर चीफ जस्टिस हैं। केरला पिनाराई विजयन यहाँ के क्या है भाई, चीफ मिनिस्टर हैं, और अगर हम बात करते हैं गवर्नर की तो आरिफ मोहम्मद खान है और केरला हाई कोर्ट के अंडर आता है। एस मणिकुमार यहाँ पर क्या है बच्चों, एज एन चीफ जस्टिस अभी हाल ही में कार्यरत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, राष्ट्रीय ई गवर्नेंस डिवीजन ने, ठीक है, क्वेश्चन समझिएगा, नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन ने हाल ही में क्या किया है, पार्टनरशिप की है किसके साथ, C S E e governance service India limited के साथ। क्यों भाई 3.75 लाख CSC establish करने के लिए, सेंटर एस्टेब्लिश करने के लिए। इन सेंटर में क्या किया जाएगा, युवाओं को, लोगों को किसी चीज के लिए जानकारी प्रोवाइड की जाएगी जो पहले से गवर्नमेंट एक स्कीम रही उसके लिए। अब क्वेश्चन यही बनता है कौन सी गवर्नमेंट स्कीम की जानकारी दी जाएगी इसके अंदर, तो वो रहा उमंग। उमंग क्या है अभी, एक ऐप है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बनती है इसकी फुल फॉर्म। तो उमंग की फुल फॉर्म याद रखनी है, unified mobile application for new age governance. क्या रहा बच्चों, unified mobile application for new age governance, ठीक है। अदर ऑप्शन देखिएगा, सशक्त। सशक्त की बात करते हैं तो क्या थे, जितने पचास हजार या पचास हजार से ज्यादा जो लोन है ना, मतलब क्या होता है कि कहीं ना कहीं जो अब लोग नहीं दे पाते, बैंक ने लोन प्रोवाइड कर रखे थे, तो उन्हीं को क्या है वापस उसी को बैकअप करने के लिए पीएनबी बैंक द्वारा एक प्रोग्राम चलाया गया था जिसका नाम था सशक्त। और इसमें क्या है, टोटल 35 बैंक ने क्या किया था, इसमें एक एग्रीमेंट साइन किया था। शहरी समृद्धि उत्सव, इसकी बात करें तो ये ministry of housing urban affair द्वारा चलाया गया था और बीमा योजना के अंडर क्या रहा था, ये एक बीमा योजना रही थी। हाउसिंग अर्बन अफेयर की बात करें तो हरदीप सिंह पुरी आपके क्या है बच्चों, चीफ या इसके मिनिस्टर हैं, ठीक है। उसके बाद स्वावलंबन की बात करें तो ये एक पेंशन स्कीम रही थी युवाओं के लिए और ये 15 अगस्त 2010 को शुरू की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसे अभी हाल ही में क्या है, एसबीआई म्यूचुअल फंड के हाल ही में निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है। ऊपर हमने पढ़ा था एसबीआई के हेड, एसबीआई के हेड क्या है, अश्वनी भाटिया को अभी हाल ही में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट रहा एसबीआई म्यूचुअल फंड के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी डायरेक्टर और सीईओ अभी हाल ही में किन्हें नियुक्त किया गया है, तो आपको याद रखना है अभी वो किए गए हैं विनय टॉन्से को, ठीक है, विनय टॉन्से को। एसबीआई म्यूचुअल फंड की बात करें तो जून उन्नीस सौ सतासी में ये फाउंड किया गया था, मुंबई महाराष्ट्र इसका हेडक्वार्टर है। जी सतीश रेड्डी डीआरडीओ चीफ, अगर बात करते हैं डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के, उसके चीफ है। डीआरडीओ की बात करें तो न्यू दिल्ली इसका हेडक्वार्टर है और ये पहले चीफ थे लेकिन अभी इन्हें हाल ही में क्या दो साल का एक्सटेंशन मिला है, इसीलिए न्यूज में है। राजीव कुमार की बात करें तो इलेक्शन कमिश्नर हाल ही में नियुक्त किए गए हैं। जीपी गर्ग सेबी के न्यू एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर और राकेश अस्थाना बीएसएफ के director general. Next question, England के उस खिलाड़ी का नाम बताइए जो क्रिकेट इतिहास में 600 टेस्ट विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज बन गए हैं। हाल ही में पाकिस्तान के खिलाफ मैच हुआ था और इन्होंने क्या किया, वहां पर विकेट ली, जिसके साथ विकेट के लेते ही उनके नाम एक खिताब हो गया। क्या खिताब? 600 विकेट लेना टेस्ट मैच में और सबसे तेज गेंदबाज का खिताब इनके नाम रहा। और वो कहाँ से बिलोंग करते हैं? इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। अब आपको बताना है भी उनका नेम क्या रहा, तो उनका नेम रहा James Anderson. James Anderson. Other option देखिएगा, लीजा सथलेकर, ये क्या है? आईसीसी हॉल ऑफ फेम अभी हाल ही में तीन पर्सन को दिया गया था। तीनों के नाम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेंगे, आपको रटने हैं, यही समझ लो, याद नहीं करने, रटने हैं। Jacques Kallis, Zaheer Abbas, Lisa Sthalekar. Jacques Kallis, Zaheer Abbas, Lisa Sthalekar, ये तीनों पर्सन वो रहे जिन्हें 2020 में ICC hall of the fame से सम्मानित किया गया है। सोफिया पोपोव की बात करें तो ये जर्मन से है और गोल्फर है पेशे से। इन्होंने हाल ही में वुमेन ब्रिटिश ओपन 2020 जीता है, ठीक है, इतनी चीजें याद रखना। लास्ट क्वेश्चन भी आज का, आज का क्वेश्चन देख लो भी लास्ट क्या रहा कि भारत के सबसे सम्मानित कोच, क्रिकेट कोच, क्या नेम रहा? वासु परांजपे पर आधारित पुस्तक का नाम जो 2020 में जारी की जाएगी। क्वेश्चन यही रहा कि क्या है, क्रिकेट कोच है वासु परांजपे, उन पर अभी एक बुक आ रही है और ये क्या है, वासु परांजपे के जो बेटे रहे उन्होंने ये बुक लिखी है। आपको बताना है उस बुक का नेम क्या रहा, तो उस बुक का नेम रहा क्रिकेट ड्रोना। अदर देख लीजिएगा, क्रिकेट ड्रोना वासु परांजपे जो क्रिकेट कोच रहे ना उन पर बुक आ रही है। अदर देखिएगा, raw a history of India covert operation, Yatish Yadav द्वारा ये लिखी गई है। Connecting communicating changing, vice president Venkaiah Naidu द्वारा। Full spectrum India war 1972 Arjun Subramaniam. Who painted my lust red Shri Iyer. ये चार पांच बुक्स क्या हैं आपको यहाँ से ध्यान में रखनी है। अब हम भी बात कर लेते हैं लास्ट का एक टॉपिक जो ऐड किया है, जैसे बात कर लेते हैं अगस्त मंथ में जितने भी अवार्ड्स दिए गए थे ना, ज्यादा नहीं है, चार पांच अवार्ड हैं जो आपको क्या है ध्यान में रखने हैं, तो ये टॉपिक इसमें ऐड कर दिया, देख लेना क्या है अगस्त मंथ के मोस्ट इंपोर्टेंट जो प्राइज दिए गए। Skoch gold award, Skoch gold award की बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स को इस बार मिला है। क्यों मिला है भी, इनकी एक स्कीम रही थी एम्पावरमेंट के लिए ट्राइबल्स के, IT enabled scholarship scheme. IT enabled scholarship scheme किसकी रही थी? मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स की रही थी। मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के मिनिस्टर कौन है भाई? अर्जुन मुंडा सर हैं और खूंटी झारखंड उनकी क्या है, कॉन्स्टिट्यूएंसी है। इतनी चीजें ध्यान में है ना। अब उनको क्या है, स्कॉच गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट देखिएगा, Forbes magazine the highest paid actor 2020। अगस्त में अभी क्या है, फोर्ब्स मैगजीन की एक लिस्ट आई थी, उसमें कहा गया था कि हाईएस्ट पेड एथलीट, जिसमें क्या है इंडिया के सिर्फ और एक, एक ही पर्सन रहे एक्टर की अगर हम बात करते हैं तो वो कौन रहे, अक्षय कुमार सर रहे। और वो टोटल कौन से नंबर पर रहे थे भाई, अक्षय कुमार सर सिक्स्थ पे रहे थे। और ड्वायना जॉनसन, जिसे जॉन सेना के नेम से जाना जाता है, डब्ल्यू डब्ल्यू ई में आपने देखा होगा बॉक्सर है, जॉन सेना के नाम से जाना जाता है, वो भी एज अगर क्या है कि अभी एज एन एक्टर वर्क कर रहे हैं तो सबसे नंबर हाईएस्ट पेड एक्टर वही रहे हैं ड्वायना जॉनसन। नेक्स्ट देखिएगा, ग्रामोदय बंधु मित्र पुरस्कार। कौन सा पुरस्कार बच्चों? ग्रामोदय बंधु मित्र पुरस्कार ये किसे मिला है इस बार? ये मिला है दो पर्सन जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेंगे, chairperson of Infosys foundation Sudha Murty को और group head of agri and IT business of ITC limited Shri Shiva Kumar Surampudi को। शिवा कुमार सुरमपुड़ी और सुधा मूर्ति को इस बार का क्या है, ग्रामोदय बंधु मित्र पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। तीन नाम तो आपको याद रहेंगे। अगर बात करते हैं अभी रानी रामपाल, यहाँ पर रानी रामपाल ऐड कर लीजिएगा, रामपाल, ठीक है, हॉकी से बिलोंग करती हैं। विनेश फोगाट ये रेसलिंग से हैं, और श्री रोहित शर्मा की अगर हम बात करते हैं क्रिकेट से हैं। ये तीन नाम तो आपको याद है। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो बनेंगे ये दो नाम जो आपको याद रखने हैं। अगर बात करते हैं मैरियप्पन टी की, ये पैरा एथलीट है, और मनिका बत्रा ये टेबल टेनिस से हैं, जिन्हें इस बार का क्या है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया था। याद रखना बच्चों, पहले इसमें राशि दी जाती थी वो दी जाती थी पांच लाख, लेकिन अब इसमें कितनी दी गई है, पंद्रह लाख दी गई है। राशि में जो चेंज हुआ है वो याद रखना, ठीक है। और द्रोणाचार्य में भी पहले पांच लाख दी जाती थी, लेकिन उसमें अब क्या कितनी कर दी गई है, दस लाख कर दी गई है। और तीसरी जो आपको याद रखनी है बच्चों, अर्जुन अवार्ड। अर्जुन अवार्ड में भी पहले पांच लाख थी, लेकिन अब इस बार कितनी दी गई है, पंद्रह लाख दी गई है, ठीक है। ये अमाउंट चेंज किया गया है। द्रोणाचार्य में पांच से दस लाख और जो राजीव गांधी और अर्जुन पुरस्कार रहे हैं उसमें पांच से पंद्रह लाख दी गई है, ठीक है। आगे देखिएगा, gold medal by mental calculation world cup MCWC by mind sports Olympiad. सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि भारत के कैलकुलेटर जिसे कहा जाता है, एक ऐसे पर्सन है, उन्नीस वर्ष के ये हैं, और उन्हें क्या है इस बार का क्या है एमएसओ माइंड स्पोर्ट्स ओलंपियाड के द्वारा एमसीडब्ल्यूसी से गोल्ड अवार्ड मिला है। उनका नेम क्या रहा, नीलाकंत भानु प्रकाश जोनाल गड़ा इनका नेम रहा, और हैदराबाद से क्या है ये बिलोंग करते हैं। आगे देखिएगा, स्वच्छता ही सेवा 2019 अवार्ड ये किसे मिला है भाई, जो आपकी नवरत्न कंपनी रही एनएलसी इंडिया लिमिटेड, उसे दिया गया है स्वच्छता ही सेवा 2019 अवार्ड। लास्ट देखिएगा, लास्ट अगर हम बात करते हैं तो इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2020, अंतरराष्ट्रीय बुकर प्राइज 2020 किसे मिला है भाई? अगर बात करते हैं इनकी तो ये डच से एक ऑथर रही जिनका नेम रहा मैरियाका लुकस रेंजेवेल्ट। ये क्या है, फीमेल है, मैरियाका लुकस रेनिजवेल्ट, और इन्हें क्या है ये डच से बिलोंग करती हैं, और इस बार का इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2020 दिया गया है। सबसे इंटरेस्टिंग बात जो आपको नाम याद रखना है बुक का, कौन सी बुक के लिए, the discomfort of evening, the discomfort of evening की बुक के लिए इन्हें ये पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ओके, तो ये थी भी आज की ओवरऑल क्लास। I hope आज की क्लास आपको समझ में आई होगी। फिर भी कहीं कोई दिक्कत है या फिर डाउट है तो क्या कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, we can try to solve it. एक दो दिन में आपको क्या है डाउट्स ले लिए जाएंगे। pdf का आपको ध्यान में रखना है भी, क्या टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कीजिएगा, अदरवाइज क्या है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक तो मिल ही जाता है। GK by Pardeep sir search करें और उसे ज्वाइन करें, वहां पर एज it is आपको pdf डेली क्लास की प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। वहां से pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं। एंड thank you दोस्तों, have a good day, tata, take care.